नमस्कार विद्यार्थियों, PR 302 General characters of Characteristics of Inks के इस वीडियो लेक्चर में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इंक की सामान्य कैरेक्टरिस्टिक्स जो होती हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होती हैं। मुख्यतः जो प्रिंटिंग इंक्स हैं उनको किन भागों में बांटा गया है मोटे तौर पर, प्लस उनकी मुख्य मुख्य कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं जो उसमें हमें ध्यान रखने योग्य है या जिसे हम देख के पहचान सकते हैं या हमें जो पता होनी चाहिए। सामान्यतः प्रश्न पूछ लिया जाता है कि क्या लेटर प्रेस इंक को हम ऑफसेट में काम में ले सकते हैं या ऑफसेट की इंक को हम लेटर प्रेस में काम में ले सकते हैं, या ग्रेवियर या फ्लेक्सो की इंक को आपस में या स्क्रीन प्रिंटिंग स्क्रीन प्रिंटिंग की इंक को आपस में काम में ले सकते हैं। तो हमें इसके बारे में मोटी मोटी जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, ज़्यादा डिटेल नहीं, मोटी मोटी जो इनके लिए बेसिक करेक्टरिस्टिक्स हैं, बेसिक इनके व्हीकल या सॉल्वेंट्स है, उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Printing inks is essentially an intimate mixtures of pigment, oils, varnishes, dryers and frequently waxy and greasy compounds. Printing स्याहियाँ जो होती हैं वो एक इंटीमेट मिक्सचर्स होती हैं पिगमेंट का, ऑयल का, वार्निश का, ड्रायर का और कभी कभार वैक्स और अलग ग्रीसी कंपाउंड्स का। The ink must possess suitable physical characteristics such as viscosity, flow and tack to adapt it to the particular type of printing press and stock on which it is to be used. ये जो प्रोसेस है इंक का, ये एक ऐसा फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स प्रोसेस होता है जिसमें कम से कम मतलब उस इंक में सामान्यतः जो भौतिक गुण जो होते हैं उसके विस्कोसिटी, फ्लो, टैक, ये ज़रूर होने चाहिए। रिलेटिवली उस पर्टिकुलर टाइप की प्रिंटिंग प्रेस और वो स्टॉक जिसके ऊपर आपको प्रिंट करना है, स्टॉक का मतलब वो सबस्ट्रेट जिसके ऊपर आपको प्रिंट करना है और प्रिंटिंग प्रेस जिस जिस भी प्रोसेस के लिए आप वो इंक बना रहे हैं उसके लिए। तो भौतिक गुण क्या क्या हुए? विस्कोसिटी, बहने की क्षमता, फ्लो फ्लो और टैग, चिपकने का गुण। विस्कोसिटी, श्यानता, फ्लो, बहने की क्षमता और टैग, चिपकने का गुण, ये तीन मुख्य बातें हैं।
फ्लो मतलब मान लीजिए ऑफसेट मशीन में इंक ट्रेल जो होता है वो ऊपर होता है, थ्री सी जो होती है सैटेलाइट यूनिट उसमें ऊपर, बीच में और नीचे की तरफ होता है तीसरी यूनिट में। तो अगर फ्लो नहीं होगा तो इंक रोलर के रोलर के रोलर के माध्यम से प्लेट सिलेंडर तक नहीं पहुंचेगी, तो फ्लो का गुण होना जरूरी है। श्यानता, विस्कोसिटी, कितनी पतली कितनी गाढ़ी होगी ये भी जरूरी है। जैसे ग्रेवियर और हम लेटर प्रेस की इंक की तुलना करें तो लेटर प्रेस की इंक तो बहुत ही सख्त होती है और गाढ़ी होती है, और ग्रेवियर की इंक बिल्कुल पानी की तरह पतली होती है, तो दोनों की विस्कोसिटी में फ़र्क हो गया। टैक यानी चिपकने का गुण, ये तो सीधा सीधा किसको इफेक्ट करता है, सबस्ट्रेट के ऊपर, उस सबस्ट्रेट के ऊपर जिसके ऊपर वो इंक लगने वाली है। वो पॉलिस्टर भी हो सकता है, पॉलीथीन भी हो सकता है, कागज भी हो सकता है या फॉइल भी हो सकता है। तो तीन भौतिक गुण तो आपने अब समझ लिए, विस्कोसिटी, फ्लो एंड टैक, ये तीन मुख्य कैरेक्टरिस्टिक्स तो है ही। Each type of press and each kind of grade of stock required an ink of different physical characteristics to ensure that it will distribute properly and transfer correctly from the type to the paper. भिन्न भिन्न प्रकार की प्रेसें और भिन्न भिन्न प्रकार के स्टॉक, उनकी ये आवश्यकता होती है कि उनकी इंक में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार यानी भिन्न भिन्न प्रकार की फिजिकल प्रॉपर्टीज हों, जो कि ये इंश्योर करें कि इंक फाउंटेन से लेकर सबस्ट्रेट तक वो इंक का डिस्ट्रीब्यूशन सही हो, प्रॉपरली ट्रांसफ़र हो और टाइप से लेकर पेपर तक की प्रिंटिंग पूरी हो सके। It must print sharply and give legible print of the desire colour. Print sharp होना चाहिए और लिजिबल होना चाहिए, यानी कि दिखने लायक हो, समझने लायक हो, और वो भी आपके इच्छा अनुसार रंग में, डिजायर कलर में। The ink must dry sufficiently fast to enable the printed sheet to handled within a responsible time. Ink इतना सफिशिएंट होनी चाहिए, ड्राई सफिशिएंट का मतलब fast to enable printed sheet, मतलब सूखने की क्षमता इतनी ज़्यादा हो, इतनी अच्छी हो कि रिजनेबल समय में वो इंक सूख जाए प्रिंटेड शीट के ऊपर, ताकि उसको हैंडल करने में दिक्कत ना आए। विदाउट ऑफसेटिंग और स्मजिंग, ये दो दोष हैं जो इंक ना सूखने के कारण उत्पन्न होते हैं। यदि एक के ऊपर एक शेड गिर रही है, एक के ऊपर एक शीट गिर रही है या वेब रोल हो रहा है और पहले वाली इंक सूखी नहीं, तो क्या होगा, जो ऊपर आने वाली वाली शीट है या ऊपर आने वाली वेब है उसके बैक साइड में वो इंक लग जाएगी, और नहीं भी लगी तो इंक स्मज हो जाएगी।
ये दो दोष हैं जो इंक के रिस्पॉन्सिबल टाइम में न सूखने के कारण होगा। Besides these general properties, it is usually important that the ink print a sufficient number of impression. इनके अलावा, इन सामान्य गुणों के अलावा इंक में सफिशिएंट नंबर ऑफ इंप्रेशंस होने चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि हमें इंक का प्रॉपर माइलेज मिले, हमें इंक से प्रॉपर इंप्रेशन मिले। Many other properties such as resistance to acid, alkalis, paraffins, sunlight and solvents may be required and are obtained through formulation and selection of ingredients. इसके अलावा गुण कौन-कौन से हैं, जैसा अम्ल के प्रति प्रतिरोधकता, क्षार के प्रति प्रतिरोधकता, पैराफिन के प्रति प्रतिरोधकता, सनलाइट के प्रति प्रतिरोधकता और सॉल्वेंट्स के प्रति प्रतिरोधकता, ये होनी आवश्यक है। और इसे प्राप्त करने के लिए हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स का चुनाव करना है इंक बनाने के लिए, या कौन से फॉर्मुलेशन का चुनाव करना है इंक बनाने के लिए, वो आवश्यक है, रिक्वायर्ड है। अब हम बात करते हैं प्रिंटिंग इंक्स के क्लासिफिकेशन की। हम तीन मुख्य क्लास के अंदर उसको बांट सकते हैं। पहला टाइपोग्राफिक इंक, दूसरा प्लेनोग्राफिक इंक, तीसरा intaglio ink. Corresponding to three major divisions of printing, each of these, each of these three different classes of inks must be essentially different in character and properties. इन तीनों के अंदर करेक्टर और प्रॉपर्टीज तीनों अलग-अलग है इनके क्लासेस के हिसाब से। कोई भी अपने अदर टू, यानी कि किसी भी एक क्लास की इंक ले लीजिए आप, टाइपोग्राफिक, प्लेनोग्राफिक से, वो अपने जो बाकी के दो क्लासेस हैं उससे अलग ही होगी। Typographic inks are used to print from raised और relief surfaces such as ordinary type, line and half tone cuts. Typographic ink का यूज किया जाता है उभरे हुए या रिलीफ सरफेस से सामान्य प्रकार के लाइन या हाफ टोन वर्क में और सामान्य प्रकार के स्टॉक पर। The inks consist, consist of soft pigment ground in a varnish or vehicle composed essentially of heat boiled linseed oil or more recently of synthetic resins dispersed in drying oils. Since the paper of the other drying surfaces Of which they are printed in generally more or less non-absorbent. They must dry mainly by oxidation of the vehicle. They process considerable tack, that is stickiness and pull, so that they will distribute evenly on the press and transfer properly from type to paper. सामान्यतः ये इंक जो होती है लिनसीड ऑयल, गरम लिनसीड ऑयल में अच्छी तरह पीसे गए पिगमेंट्स, वार्निश आदि को मिलाकर बनाई जाती है। आजकल सिंथेटिक रेजिन्स, रेजिन्स का भी इस प्रयोग किया जाता है ड्राइंग ऑयल्स में मिक्स करके। मुख्यतः नॉन ऑब्जर्वेंट सर्वेंट, कम less, less non absorbent solvent या फिर अधिक ऑब्जर्वेंट सर्वेंट्स पे ऑक्सीडेशन से ये इंक व्हीकल सूखता है और इसमें टैग की क्षमता बाकी सभी इंक से थोड़ी ज़्यादा होती है। ये सभी गुण मिलके इस बात के लिए इसको प्रिफर, अ, इस बात के लिए इसे तैयार करते हैं, रिक्वायर करते हैं ताकि ये transfer properly from type to paper हो जाए, टाइप से लेकर पेपर तक अच्छी तरह ट्रांसफर हो जाए। Typographic ink. Next, planographic inks are used to print from plane surfaces as in the lithographic and offset presses process. Plane surface पे वो था रेस्ड सरफेस से, उभरी हुई सतह से यानी कि टाइप से पेपर पे छपना, ये प्लेन से प्लेन पे paper, plane to planography, plane to plane छप रहा है जैसा कि ऑफसेट में होता है। These inks are generally considerably heavier than typographic inks. ये थोड़ी भारी होती हैं टाइपोग्राफिक इंक्स के मुकाबले। That is they process considerable tack. In other words, they are more viscous and have higher yield value than typographic inks. ये अधिक विस्कोस होती हैं और इनकी यील्ड वैल्यू टाइपोग्राफिक इंक्स के मुकाबले ज़्यादा होती है, यानी इंप्रेशंस ज़्यादा मिले। The pigments and vehicles used in these inks must not be affected by water, since the process depends upon the fact and fact that that grease, in this case planographic ink, the water are mutually repellent. चूंकि हम ऑफसेट का सिद्धांत जानते हैं कि water repels grease and grease repels water, इसलिए ये इंक का पानी से प्रभाव, प्रभावित होना स्वीकार्य नहीं है, क्योंकि इसमें वाटर म्यूचुअली रिपेलेंट होगा ही होगा। In the old basic lithographic process, a design was drawn with a greasy crayon on a smooth limestone slab, and the whole surface of the slab was then impregnated with gum arabic solution. After subsequent drying, it was found that lithographic ink would adhere on the design but not to the remainder, uh, remaining of the slab, provided it was kept moist. In the most modern version of the planographic process, Grained metal petal, grained metal petal, uh, plates take the place of the cumbersome limestone slabs and the greasy image or design are formed on the plate by photographic means. Lithographic और प्लेनोग्राफिक का कैसे हम इसमें संबंध बिठाते हैं वो समझने की कोशिश करेंगे। पिछले समय में, काफ़ी पुराने समय में जब लिथो स्टोन से छपाई होती तो होता क्या था, एक लाइम स्टोन होता था जिसके ऊपर हम ग्रीसी क्रेयॉन से कोई डिज़ाइन बनाते थे और बाकी का जो हिस्सा था उस लाइम स्टोन का डिज़ाइन के अलावा उस पर गम अरेबिक का सॉल्यूशन लगा देते थे। गम अरेबिक का सॉल्यूशन उस डिज़ाइन के ऊपर जो कि ग्रीसी क्रेयॉन से लिखा हुआ है उसके ऊपर नहीं लगता था, बाकी नॉन इमेज एरिया पे लग जाता था। Then we apply the ink and the, we get the, uh, impression from it. That is the principle we use in planographic. In this planographic, a metal plate, metal plate we used which is grained, and the non-image area of the metal plate is oilophil, uh, is, uh, hydrophilic nature, which is attract only water, and the image which is developed on the, uh, plate with photographic means only attracts the ink, which is because the image of the plate is oleophilic nature. इसके बाद आती है आपकी intaglio inks. Originally called steel और copper plate inks are used to print from engraved और depressed surface. Engrave यानी खुदी हुई या depressed दबी हुई। The character of the ink depends upon the kind of plate, the type of press being used and the spread of operations. Thus, hand printing of fine engraving requires an ink which will dry by oxidation and which process buttery consistency. At the same time, it must be quite greaseless so that the excess ink may be wiped off the face of the plate without disturbing the ink in the lines, and so that the ink will lift readily from the lines of the engraving when the paper is pressed against it. Since the paper used in this class of printing is generally damped before used, the ink also must exhibit no tendency to bleed or dissolve in water.
At the other extreme are extreme uh, intaglio inks which are used to print from engraved copper rolls at the high speed. Here the drying is mainly by absorption and evaporation, and the ink must be very thin and consist of low gravity pigments suspended through in highly fluid vehicles which contains little or no drying oil. दो प्रकार की स्थितियां बताई गई हैं इसमें। इंटेग्लियो इंक्स स्टील को कॉपर प्लेट इंक भी कहते हैं, जिसमें आपकी जो इमेज होती है एनग्रेव या डिप्रेसर में, डिप्रेस्ड स्थिति में होती है। इस इंक के ऊपर जो एक्स्ट्रा इंक है उसको वाइप ऑफ कर दिया जाता है, इस प्लेट के ऊपर लगी इंक को, और ये इंक जो रिक्वायर्ड होती है ये ड्राई कर बाय ऑक्सीडेशन होती है। दूसरी सिचुएशन में ये प्लेट एक रोल के रूप में, सिलेंडर के रूप में आ गई, जिसके ऊपर इमेज वैसे ही है एनग्रेव्ड, और जब इसके ऊपर प्रेशर लग के कागज निकलता है तो वो जो इंक है जो लाइंस में या एनग्रेव्स में, ग्रेव्स में, डॉट्स में भरी हुई है, वो उस पेपर के ऊपर ट्रांसफर हो जाती है। लेकिन उस कंडीशन में वो जो इंक है वो एवोपरेशन से सूखती है, जिसके लिए एक हीटिंग या गर्म माहौल का होना जरूरी है, जिसमें से वो कैबिनेट में से वो वेब होकर निकलेगा। और वो इंक कंसिस्ट करती है लो ग्रेविटी पिगमेंट्स को, जिसे सस्पेंडेड किया जाता है highly fluid vehicle which contains little और नो ड्राइंग ऑयल। जो सॉल्वेंट्स होते हैं वो हाईली फ्लेमेबल होते हैं, उसमें इन व्हीकल्स को पिगमेंटेड किया जाता है, सस्पेंडेड किया जाता है, उससे इंक बनाई जाती है। और ये इंक जब पेपर पर या फिर फॉइल के ऊपर ट्रांसफ़र होती है और वो फॉइल या पेपर या पॉलिएस्टर एक ऐसे कैबिनेट में से निकलता है जिसमें से गर्म माहौल है, गर्म ब्लोअर की हवा आ रही है, तो पिगमेंट उसके ऊपर टैक रह जाता है, चिपक जाता है या रह जाता है, और बाकी जो ड्राइंग ऑयल था, जो आपका ड्राइंग ऑयल, जो आपका व्हीकल था, जो एवोपरेट हो रहा था, वो उससे गर्म हवा पाकर एवोपरेट हो जाता है। इस प्रकार जो आपकी तीन क्लासिफिकेशन थे वो मैंने अपनी तरफ से अच्छी तरह समझाने की कोशिश की है आपको। Typographic, planographic, lithographic. Typographic raise image से पेपर पे ट्रांसफर होना, प्लेनोग्राफिक प्लेन इमेज से प्लेन पे ट्रांसफर होना, और इंटैग्लियो यानी ग्रेव एनग्रेव्ड सरफेस से नीचे उस इमेज से पेपर पे ट्रांसफर होना। तो तीनों प्रकार के इंक्स में हमने एक क्लासिफिकेशन समझने की कोशिश की। उम्मीद है मेरा ये लेक्चर आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आज के लिए हम यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद। अगले लेक्चर में हम इसके और जो गुण हैं वो डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। Thank you.